जस्टिन टूडो ने कल जड़ी अपने पार्लीमेंट दे विच स्टेट्मेंट देती है वो स्टेट्मेंट ने पारतनों एकवर हिला देता है क्लियर कट जस्टिन टूडो ने जड़ी शक्त दी उंगल है वो इंडियन थर्ड अजंसी वल कर देती है पाई हरदीब सिंग निजर दा कतल दे पिछे इंडियन अजंसी दी इन्वाल्मेंट है एक गल दा संकेत काल जस्टिन टूडो ने दे देता है और एक गल उन्हाने कोई पुलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देती है कनेड़ दी इन्वेस्टिगेटिंग अजंसी दी रिपोर्ट दे बिहाफ दे कह रहे है और फिर उस व्यक्ती दी फराग दिली देखो उस दी स्टेट्समेंट शिप देखो कि उन्हें जी ट्वंटी दे मौके पारत आके पारत दे प्रदानमंत्री निरंदर मुदी नू एगल आमने सामने बैके अक्च अक पाके कही है के तो अडियां अजंसीज साधे मुल्क दे विच इंटर्फियर कर रही हैंने तो अडियां अजंसीज दा पाई निजजर दे कतल दे पिछे रोल आप पूमिकाए फिर उने एगल यूएस प्रेजिडंट नू कही है जी टॉंटी दे मौके फिर यूके दे प्राइम निस्टर नू कही है तिन मोस्ट पावरफुल कंट्रीज दे हैड़िस नू कैन तो बाद उव वापस गए उनने अपने साथियां नू मंत्रियां नू ते अपनी अवाम नू गल कही है ए ओ गल है जिड़ी सिक कौम पंजाब विच ते वदेशां विच उस दिन तो कहरी है जजदिन दा पाई परमजी सिंग पाँजवाड नू छे मई नू लहौर दे विच गोलियां मारके उस दा कतल किता गया सी इमिजेटली डेड़ महिने बाद 18 जून नू पाई नजजर नू गोलियां मारियां गया असी ओदों भी क्या सी कि दोना दी शहादत रंग ले आएगी दोना दी शहादत दे पिच्छे दोना दे कतला दे पिच्छे हाथ पावे अलग लगने पर सोच दे दिमाग एक की है और एओ लोग ने गेड़े दिल्ली दे विच बैठे सरकारा नू रिमोट कंट्रोल रही चलों देने अजिए पिलिटिकल लीडर्शिप दा किन्नी को पूमका है उनना नू लूप दे विच रख्या गया है नहीं रख्या गया है एता हुन देश दी जड़ी पारदी पिलिटिकल लीडर्शिप है ओई दसेगी प्राइम निस्टर नू जवाब देना चाहीदा है एक कोई तरक कोई जवाब नहीं है कि आसी कनेड़ा दे ऐलिगेशन्स नू रद कर दें केड़ा मुल्क मननेगा केड़ा मुल्क कहेगा हांची इसी मारे ने असी एक्स्ट्रा डुडीशल ओपरेशन्स कर दे हैं कि दुनिया दे वड़े सारे मुल्क कर देने एक्स्ट्रा जुडीशल उपरेशन दुझे मुलकां देवेच्ट अपने वरोधिया नू मार देने पार्द भी मारता है परे बच्या सी इन्हे नकाब पाया सी टूडो ने का लेना दा नकाब लाया नशर कीता है नू दुनिया देविच नंगा कर देता है कि एकम और देखो उने कल्ला अपने कारवाइक है नहीं किता है इते दसके गया है यह बहुत बड़ी हो दी दिलेरी भी है बगानी थांते आके उस दे उस देज दे मुखीन हूं अम सामने बैके एगाल कहनी कि तो अडिये जन्सिस दा रोल है यह बहुत बड़ी काला है असी लोग ते कही रहे सी असी दे प्रोटेस्ट भी किता सी रहो दे आफिस दे बार रहे थे छेट जड़ा कतल होया सी मेरे खाल इट वस फर्स जलाई एक जलाई नो सी प्रोटेस्ट किता सी स्टेटमेंट सब ने देती हैं साथ से मन जिससी मान वी देते पालिमेंट दे विच बोलेने असी मंग भी का रहे हैं असी जस्टिस टूडो नो बाई जून नो चार दिन कतल तो बाद जस्टिन टूडो नो चट्छी भी लिकी सी कि सानू फेर प्रोब चाहिदा है असी कातल सलाख खांदे पिछे चौने या असी चौने या कातल फड़े जान उना नो कनेडियन लॉज दे तहत सजामा हो और देखो उस मुल्क दे उस प्रदान मंतरी दी कि उन्हें आठ दिन बाद सानू जौब भी पिच जासी उन्हें कि ऐसी प्रोब जारी है असी तो अड़ी चट्छी जस्टिस डिपार्टमेंट नो फावर्ड कर द उन्हें ने किया कि ऐसी बरदाश नहीं करांगे कि कनेडियन नाकरिक्दा कोई बारों आके इते कतल करें इसा डिसोवरैनिटी दी वाइलेशन है तो बहुत बड़ जाम है और कल्ला जाम नहीं लगा सौरी मैं भी जाम बड़ बरत रहे हैं कल्ला जाम नहीं लगा उन्हें इन्डिया तो कॉपरेशन मी मंगिया है अगर इंडिया कोपरेट करन ली त्यार है अगर इंडिया कहना दा साड़ा कोई रोल नहीं है साड़ा कोई अधिज पॉमका नहीं है ते फिर कॉपरेट करन अपने ऑफिसर नो कहन कि ओथे इन्वेस्टिकेशन नो जॉइन करे क्योंकि ओधिकोल डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है कूट नितिक कवज है ओधिकोल कूट नितिक सुरक्ख्या है गी है उन्हों को उते ग्रिफतार नहीं कर सकता है तो वापस आ रहे है अगर उए पारत चांदा है कि अपने दामन तो एलजाम लोना ते फिर अपने आफिसर नो को उते स्टे करे ते कनेड़ा दी इनिवेस्टिकेंशन अजंसी नो जॉइन करे उनना दे सवालां दे जवाब दवे तिसली बख्ष जवाब दवे फिर पता लगेगा सो मैंनों लगदा है कि ए भी पॉलिटिक्स कारे ने फस ए गए ने पारता ले पता दुनिया नो लग गया है वाइट आउस ने भी एदा सीरियस मतलब नोटिस ला ले उनना नहीं कहता है बड़ा सीरियस एक्क्यूजिशन है उन ओवी एस जी दी प्रोब करनगे उन सारी दुनिया दी आखां खोल गी आने और असी ते बेंती करना चाने है कि पाकस्तान वी एक कॉंप्लेक्स तो बाहर आवे गवर्मेट आफ पाकस्तान मी क्लियर करे कि पाई परमजी सिंग पांजवार दे कतल दे पिछे वी कौन सा उननों चुपनी रहना चीए था और जे टूडो ने हिम्मत कीती है ते बाकी मुल्क भी एवन यूके भी इस गल्दा दी इन्वेस्टिकेशन करन कि पाई अफ्तार सिंग खंडा दी जड़ी प परगट कर रही है उसनों संजीदगी दे नाल लेना चाहिए तो मैंनों लगदा कि पारत एक कुड़की जा गया और इस तो बचंदा एक कोई कराए कि सच बोले और सच बोलके परदान मंतरी दसन के की उनना दी अजंसीज एक्स और दूसरी गल्दा कि अगर इस नों नों क्लियर कट एक पुलिटिकल विल दे नाल एक दसीजन लेना पर एगा क्योंकि जदों दा कश्मीर दे विच उनना ने तिन सु सत्तर तोड़ी ये उस तो बाद दे ना हांसले उनना दी स्क्योटी इस्टैबलिश्मेंट दे बहुत वदे ने ओवद चड़के हमलावर ह दे ये तानच शही फैसले कर रहे ने हिउमन रैज्स दीम वाईलेशन कर रहे ने परवा नहीं कर रहे अमेरिका नों खुश करके अपने नाल जोड़ लिया ते इस तरह महसूस कर रहे ने कि अमरीका सा डिनाल होना सी सारी दुनिया नों पामें कुछल दे आंगे होना सी सा कारियाने जड़ी ऑपरेशन्स कारेने उन्हों स्टॉप करन अगर उचांदेने के अगोंतों किसे भी कौम वों किसे भी खिते वों कोई रियक्शन ना हो